नमस्कार दोस्तों मैं संदीव डिश्टर मार्केटिंग चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा affinity and custom affinity audiences के बारे में पहले में पेपिटी में आपसे discuss करूंगा affinity and custom affinity के बारे में उसके बाद गूगल एड में जाके हमें custom affinity audience create करेंगे और किस तरह आप affinity audience जो auto created होते हैं उनको use कर सकते हैं different campaign में वो भी मैं आपको दिखाऊंगा अगर आप यूज करते हैं affinity audiences को जो की auto created होती हैं तो आप उन लोगों तक पहुंच सकते हैं basis पे उनकी क्या interest हैं क्या उनकी passions हैं क्या उनकी habits हैं जितने भी Google के advertisers हैं अभी वो affinity audience को यूज कर सकते हैं search, display और video campaign में और Gmail में भी यूज कर सकते हैं affinity audience को दोस्तो affinity audience का size होता है वो broad होता है जब आपको objective होता है brand awareness तभी आपको इस तरह की audience type है उनको use करना चाहिए जो लोग TV पे advertise करते हैं उन particular advertiser के लिए affinity audience उनको काफी पसंद आती है Google Ads किस तरह create करता है different audiences को तो जो भी आपकी browser की history है कि आपकी particular website पे आपने visit किया जिन pages पे आपने visit किया उन पे अपने कितना time spend किया उसी की basis पे जो आपने time spend किया कि website को आपने visit किया तो आपका interest पता चलता है तो आपकी जो browser होता है user का इस तरह different audience में Google Ad, आड करता है इस तरह different audience create होती है कि जिन लोगों का food में interest है जिन लोगों का home में interest है तो audience का size भी बहुत broad होता है आप affinity audience को create नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप custom affinity audience बना सकते हैं, तो इसमें जो advertisers हैं वो एक audience create कर सकते हैं, उनके brand के according, जिन लोग जो उनके brand के product and service में इंटरस्ट रखते हैं, different URL हो यूज कर सकते हैं, तो इससे कि आपके एक पास एक broad audience create होती है, लेकिन जो आपके brand के जो type of product service हैं उनमें interest रखती है आप custom affinity audience को create कर सकते हैं combination में सबसे पहला है इसमें interest तो इसमें आप different keyword phrases को add कर सकते हैं second है इसमें URL जो भी आपको लगता है कि website है जिनमें आपके business selected content है उनके URL को आप add कर सकते हैं जो places का option है वो उसमें आप add नहीं कर सकते हैं जो भी वहाँ पर auto generated है उनको select कर सकते हैं जो भी लोगों का lifestyle or passion selected places है उनको आप select कर सकते हैं आप apps टार्गेट कर सकते हैं जो भी आपके ideal customer है वो interested हैं जिन तरह की app में मगर ऐसा नहीं है जो भी आपने यहाँ पर app select की तो आपकी add उनकी particular apps में आई की तो उनकी तरह जो similar app है उनमें आपकी add आ सकती है अब मैं आपको देखाँ को किस तरह आप affinity audience को यूज कर सकते हैं अपने different campaigns में search, display और वीडियो में और किस तरह आप create कर सकते हैं custom affinity audience को तो आपकी जो existing campaign है उसमें भी आप यूज कर सकते हैं otherwise आप यहाँ पर plus icon पर click करते हैं आपको new campaign पर click करना है जो भी आपका goal है आपको select करना है यहाँ पर आपको जो भी आपका campaign type को select करना है आपको अपनी company का URL देना है और यहाँ पर continue पर click करना है दोस्तो इस वीडियो में आपको campaign बनाना नहीं सी कर रहा है तो मैं directly audience के उपर आ रहों कि किस तरह आप affinity audience को use कर सकते है इसमें यहाँ पर आपको browse पर click करना है और second option यहाँ पर देख सकते है affinity and custom affinity audience तो इसमें आप user के interest और habits के base पर target कर सकते है रखनें, तो आपको उसमें और आप उसमें के एक क्लिक करते को पर quintutes बाद यहाँ पर देख सकते है डिफेंट auto generate audiences यहां पर है तो जो भी आप की 그러면 इसमें एल्मेंस्य जो भी यहां पर audience उसको आप target कर सकते है और यहां पर आपको देख सकते हैं banking and finance है इसको यहां से आप over करते हैं तो आप audience का size देख सकते हैं कि कि कितने impression weekly है जो यह estimate आपको मिल रहा है यह India English और display हमने campaign type choose किया था तो उसकी basis मिल रहा है अगर मैं वहाँ पर video campaign का type choose करता है तो यहाँ अगर मैं यहां पर down arrow पर क्लिक करता हूं तो यहां आप अपशेन है अवेट investor का तो इस particular audience का size क्या है, तो अगर मैं यहां banking finance को target करना चाहते हूं तो तुम्हें यहां पर check कर सकता हूं otherwise मैं चाहता हूं सिरफ तो मैं सिर्फ यहां पर आवेड इन्वेस्टर को टिक कर सकता हूं और यहां से बैंकिंग और फिनांस को अंचेक कर सकता हूं इसी तरह यहां पर जो different audiences हैं उन्हें मैं down arrow पर click करके और जो भी थोड़ा सा मैं narrow करना चाहता हूं affinity audience को तो उस तरिके से वह चीज पॉसिबल है तो यहां पर आप देश सकते हैं media entertainment affinity audience है पर उसमें अगर मैं थोड़ा सा उसकी size को narrow करके specific interest या habit की base पर ही target करना चाहता हूं तो यहां पर मुझे different option मिलते हैं like book lovers, gamers, light tv viewers तो इनको मैं different audience का size देख सकता हूं और अपने business के according यहां से select कर सकता हूं उसके बाद मेरे पास option यहां पर है custom affinity audience का तो जिसमें मैं interest, URL, places और app की base पर custom audience create कर सकता हूं तो आप यहां तो directly यही से custom audience क्लिक करके यहां पर आप उसको generate कर सकते हैं otherwise आप अगर tool and setting पर क्लिक करते हैं आप यहां पर audience manager पर क्लिक करते हैं आपको यहां पर custom audiences पर क्लिक करना है आप यहां पर plus icon देख रहे हैं आपको plus icon पर क्लिक करना है तो यहां पर आपको custom affinity पर click करना है तो सेम तरह का यहां पर dashboard आप देख सकते हैं जो अभी हमें पॉने जो हम कस्टम आफिनिटी ओडियंस है उसको क्रेट कर सकता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं मुझे जो option मिलते हैं कि यहां पर मैं different जो countries को स्टेक्ट कर सकता हूं तो यहां पर भी all countries selected है तो मैं यहां पर example के लिए इंग्लिश करना तो मैं यहां पर देख सकता हूं इसी तरह यहां पर campaign type का option है अगर मैं चाहता हूं जो मेरी particular audience है उसको मैं display में यूज़ करूंगा तो यहां से display type को select कर सकता हूं या otherwise मैं यहां से video को select कर सकता हूं तो उसके बाद यहां पर आपको सबसे पहले अपनी custom audience का name देना है उसके बाद आपके बास यह option होता है करना चाहते हैं यहां पर different places को option आपको मिलता है यहां पर places का मतलब है जहां पर आपकी जो audience है वो time spent करेगी like football stadium उस तरह कि आप places को यहां target कर सकते हैं और जो different apps है आप उन apps के भी according अपनी जो targeting audience उनको यहां पर उसको create कर सकते हैं तो यहां पर example के लिए मैं आपको एक hotel के लिए audience create करता हूं तो आपको दिखाऊंगो किस तरह है आप यहां पर multiple जो interest है यूरल है place है आप है उसके बैस पर audience create कर सकते हैं यहां पर google item हमें suggest करता है कि जो हमारी targeting है वो improve हो उसमें अच्छी quality और अच्छी reach हो तो at least five items हमें add करने चाहिए interest, URL, places और app की basis पे ताकि जो हम audience create कर रहे हैं गूगल जो हमने different यहां पर interest mention किये तो उसमें अगर हम ज़्यादा items mention करेंगे तो Google के लिए easy होता है समझना कि हम किस context में audience create करना चाहते हैं उतनी ही एक अच्छी audience create कर पाएंगे जब उस particular audience को हम use करेंगे targeting के लिए तभी हमें एक अच्छे results मिलेंगे दोस्तों यहां पर दिख सकते हैं total 18 items मैंने add कि हैं जिसमें different इसको यहां पर दुबार आपको बदाना चाहता हूं कि जब भी आप यहां पर URL mention करेंगे तो ऐसा नहीं है कि जो आपने यहां पर URL mention किये उन पर आपकी गूगल एड क्या करता है कि जो भी यूजर इन पर्टिक्लर वेबसाइट पर जाते हैं वो बाकी जिस तरह की वेबसाइट पर जाते हैं एक जिस तरह का content हो यहां पर consume कर रहे हैं उसकी basis पे उन जो पर्टिक्लर एक target आपकी audience है उनको identify करने की कोशिश करता है इसी तरह यह है उसके बाद यहां से आपको इसको save करना है आप यहां पर जिसकते है hotel audience जो custom affinity audience से वो create हो गया है अब मैं इस particular custom affinity audience को new campaigns के लिए as well as जो मेरी existing campaigns है उनमें use कर सकता हूं दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आपको affinity और custom affinity audience समझ में आयोगा क्या इन दोनों में difference है अगर आपको को क्यों भी question दो आप comment box में mention कर सकते मैं उसका answer करूँगा वीडियो को like कर दीजे चैनल को subscribe कर लीजे bell icon को जुरूर हिट कीजे ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप मिसना करें thank you